जब भी कोई बाबा केदार के दर के धाम के दर्शन करने के लिए पहुंचता है, या फिर ये कह लीजिए कि जब भी केदारनाथ यात्रा का जिक्र होता है, तो हर आम और खास के जहन में 2013 का वो प्रलय याद आ जाता है जब इस पूरी केदार घाटी में बहुत कुछ घटित हुआ था। इसलिए आज हम वहां पर मौजूद हैं जिसे देखकर आपको उस पल की याद आएगी, या फिर ये कह सकते हैं कि उस क्षण को आप इस लिहाज से याद करेंगे कि आखिर ऐसा कौन सा चमत्कार हुआ जिसने बाबा केदार के इस दिव्य मंदिर को हूबहू आज तक वैसा का वैसा बचाए रखा। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं, ये एक शिला है। इस शिला का नाम जो है वो भीम शिला रखा गया। दरअसल हुआ ये कि जब ये पीछे चौराबाड़ी ग्लेशियर है, जरा अभिषेक जरा पीछे की तस्वीरें दिखाइए। अभी चूंकि कोहरा बहुत ज्यादा है इस वजह से आपको बहुत ज्यादा नजर नहीं आएगा, लेकिन यहां जब आप पीछे देखेंगे तो आपको पहाड़ पर ग्लेशियर नजर आएगा। उसके ठीक बगल में एक झील बन गई थी, जो चौराबाड़ी ग्लेशियर है उसके ठीक बगल में एक झील बनी, और वो झील 2013 में जब टूटी तो फिर उसकी वजह से एक प्रलय सी स्थिति यहां पर बनी थी। लेकिन उसी प्रलय के दौरान बहुत ज्यादा तेज बहाव जो पानी का, पत्थरों का, पहाड़ के अब छोटे-छोटे टुकड़ों का यहां पर आया, लेकिन उस बीच अचानक इतनी बड़ी शिला यहां कैसे आई, ये आज भी एक बड़ा सवाल है, या फिर ये कह लीजिए कि आज भी एक बड़ा आश्चर्यचकित करने वाला अनुभव है कि आखिर इतनी बड़ी शिला जो पहाड़ से कैसे टूटकर यहां पर पहुंची। और ये भी बताते हैं जानकार कि इस तरह का जो पत्थर है वो इन पहाड़ों पर नहीं पाया जाता है। यही कारण है कि चमत्कार की सबसे बड़ी वजह जो है वो इस शिला को माना जाता है, इसे भीम शिला कहते हैं। अब दूसरी चीज, जब पानी का वेग यहां से आ रहा था तो वो पानी का पूरा वेग इस शिला की वजह से दोनों तरफ से डाइवर्ट हो गया। यानी आप जब देखेंगे तो शिला कैसे आई, कहां से आई और इतने वेग में आकर यहां रुक कैसे गई, क्योंकि जब इतनी बड़ी शिला या फिर कोई पत्थर किसी बहुत वेग से पानी के साथ पानी के बहाव में जब आता है तो फिर अमूमन वो नीचे तक चला जाता है। लेकिन मंदिर के पहले इस शिला का यहां रुक जाना यह भी एक आश्चर्य में डालने वाला सवाल है। अब जरा अभिषेक आगे आइए, आपको मंदिर और शिला के बीच का गैप दिखाते हैं कि आखिर कितना डिस्टेंस मंदिर और इस शिला के बीच में है। उससे आप अनुभव कर सकते हैं कि आखिर ये किसी चमत्कार से कम नहीं हो सकता जो शिला अचानक यहां आकर रुक गई। ये देखिए, ये बाबा केदार का दिव्य मंदिर है और ये शिला है। इस शिला के बीच का गैप जो है वो आपको साफ तौर पर समझ में आता होगा कि इतना गैप होने के बाद ये शिला कैसे रुक गई। अब ठीक है, मंदिर से टकराती फिर रुकती तो आप ये कह सकते थे कि मंदिर से टकराने की वजह से भव्य मंदिर है, विशाल मंदिर है, उससे टिक कर ये शिला रुक गई और यही कारण है कि पानी दोनों तरफ से डाइवर्ट हो गया। लेकिन शिला का यहाँ रुकना और मंदिर के बीच गैप होना ये बताता है, ये दर्शाता है कि ये किसी दैवीय शक्ति से कम नहीं है या अद्भुत चमत्कार से कम नहीं है। अब इसके पीछे की एक किंवदंती भी आपको बता देते हैं। चूंकि बाबा केदार के दर की जो कथा है वो शायद आप सब जानते हैं कि कैसे पांचों पांडव यहाँ आए थे बाबा केदार को ढूंढने के लिए, उनके दर्शन करने के लिए और अपने पापों का प्रायश्चित करने के लिए। लेकिन बाबा दर्शन दे नहीं रहे थे, लेकिन फिर बाबा ने दर्शन दिए और भीम ने बाबा को पकड़ लिया और तब से फिर बाबा यहीं पर विराजमान हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि जो पांच पांडवों में से भीम हैं वो यहीं पर निवास करते हैं, उनका आना जाना यहाँ बना रहता है, बाबा के दर पर वे पहुंचते हैं और बहुत बड़े भक्त हैं बाबा के। ये किंवदंतियां मैं बता रहा हूं और यही किंवदंती है कि अचानक कोई दैवीय शक्ति आई, उस शिला को यहाँ पर रखा और यहाँ से अदृश्य हो गई, क्योंकि उस समय न कोई देख पा रहा था, न कोई सुन पा रहा था, न कोई समझ पा रहा था। लेकिन फिर भी ये सवाल बना हुआ था कि आखिर कैसे इतना पुराना मंदिर यहाँ पर बच पाया और उसका सबसे बड़ा जो कारण था वो यही भीमशिला है। अभिषेक लगातार आपको तस्वीरें दिखा रखेंगे। इस पूरी केदार घाटी को जब आप देखेंगे तो इस श्रृंग में, इस वैली में आपको ये अद्भुत नजारा नजर आएगा। आप मंदिर के पत्थरों को देख लीजिए, यहाँ नीचे अभिषेक आपको पत्थर दिखाएंगे, उन्हें देख लीजिए, यहाँ जो चट्टानें खुदी हुई हैं आप उन्हें देख लीजिए। जो भीमशिला का पत्थर है, ऐसा पत्थर अमूमन आपको यहाँ पर नजर नहीं आएगा। यही कारण है कि ये भी देवीय शक्ति है और ईश्वर का ही चमत्कार है जो भक्तों की आस्था को बनाए रखने के लिए, उनकी श्रद्धा को बनाए रखने के लिए इस शिला को यहाँ पर उन्होंने पहुंचाया और मंदिर को बचाया। कुछ लोग हैं, आप कहाँ से आ रहे हैं अम्मा जी?
जोधपुर, राजस्थान से।
जोधपुर से।
हाँ।
आपको पता है ये क्या है?
ये शिला है जो महादेव ने बचाया है, भीम शिला है।
हम्म, भीमशिला ये प्रलय के समय यहाँ पर प्रकट हुई
हाँ।
2013 में जो बाढ़ आई उस बाढ़ में ये बह के आई थी और यहाँ आके रुक गई थी और इसी के कारण से पानी का बहाव दो धाराओं में बहने से मंदिर की रक्षा हो सकी, ये निश्चित है।
जी। तो ये सुना आपने, ऐसे मंदिर की रक्षा हुई थी। कहाँ से आए हैं सर आप?
मैं महाराष्ट्र से आया।
महाराष्ट्र से आए हैं।
हाँ।
शिला के बारे में आपको जानकारी है?
शिला के बारे में एक उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बयानवे को आया था। तिरानवे को बाढ़ आई थी करके हमारा रिजर्वेशन कैंसिल हो गया 2013 में।
ना, 2013 में। जी।
तो ये 11 और 12 को आए थे मैं, और 13 को बाढ़ आई करके हमारा रिजर्वेशन कैंसिल हो गया। उसके लिए हमारे को आने को भगवान का दर्शन मिलने को नहीं। फिर बाद में समझ गया कि हाँ, जो बाहर का नंदी है ना, वो नंदी की बाजू में सब मोहताज पड़े थे, आदमी गिर के पड़े थे। जो अंदर का नंदी है ना, महादेव जी का, वहां जो बच गए लोग, वहां के बंदे बच गए, बाकी का पूरा
अच्छा, मंदिर इस शिला के कारण बचा है।
ये शिला के कारण बच गया मंदिर।
हम्म।
हाँ जी।
आप लोग चप्पल वप्पल नहीं पहनी आप लोगों ने?
हम्म?
सभी भक्तों को हर हर महादेव।
हम्म हम्म।
हम भोले हरियाणा से आए हैं।
अच्छा
स्पेशल है महादेव के दर्शन करने के लिए नंगल नंगे पैदल चढ़ाई की हमने।
अच्छा,
कल सोनप्रयाग से न, पैरों नंगे पैरों चले थे।
ठंड नहीं लग रही है? ठंड नहीं लग रही है?
महादेव के शरण में आके क्या ठंड भोले हो।
तो आप गौरी कुंड से पैदल बिना चप्पल के आ रहे हैं?
सोनप्रयाग से पैदल आ रहे हैं डोली के साथ, हाँ, बिना चप्पल के बोले हो।
बिना चप्पल के? अच्छा,
हाँ, सभी भोले को आए दर्शन करे, भोले का आशीर्वाद ले। जय भोले की।
हर साल आते हैं?
नहीं भोले पहली बार आए हैं।
पहली बार आए हैं। तो पहली बार आए हैं। जी जी। तो ये देखिए, ये एक और एक और भोले भोलेनाथ के भक्त हैं। क्या नाम है भाई साहब आपका?
पंकज सिंह रावत।
पंकज जी, कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं यहीं का हूँ, मतलब पौड़ी गढ़, पौड़ी गढ़वाल।
अच्छा, आपने तो त्रिपुंड त्रिपुंड बढ़िया लगा रखा है।
बिल्कुल बिल्कुल, क्या करें जब यहाँ आना है तो।
आप पौड़ी गढ़वाल के रहने वाले हैं, तो यहाँ से कितना दूर है?
यहाँ से लगा लो तुम 200 की हेर फेर होगा।
लगभग 200 किलो, मतलब फाटा और उसके आसपास ही है।
मतलब ये श्रीनगर से ऊपर।
अच्छा, आ, जब 2013 में जो प्रलय आया था उस समय तो ये सब आ,
हम्म, नैस हो गया था। हम्म, उस टाइम तो हम काफी छोटे भी थे, उतना वो नहीं था।
अच्छा, तो ये जो ये जो मंदिर है, ये मंदिर ये शिला के कारण बच पाया।
हाँ जी बिल्कुल। इस जब वहाँ से पानी आया ना तो पानी यहाँ से दो भागों में बढ़ गया, इसलिए मंदिर बच गया।
अच्छा, तो ये शिला कहाँ से टूट के, ये कहाँ से टूट के आई ये शिला, कुछ पता है?
ये ऊपर से खिसक के यहाँ पे भीमशिला।
अच्छा अच्छा, इसका नाम भीमशिला किसने रखा, कुछ जानकारी?
हम्म, अब ये, ये तो इतना तो जानकारी नहीं है, साधु संतों ने रखा हुआ।
जी आइए ना महाराज जी, आइए, आप आइए, आइए आइए, आप आगे आइए, आइए ना महाराज जी, आगे आइए, आगे आइए। तो
आया था ना 2000 में तेरह में आपदा आया था, तो इसके केदारनाथ का रक्षा करने के लिए भीमशिला अपने आप आया। और कहाँ से आया, कैसे आया, कोई पता नहीं इसका।
अच्छा, इसका, इसको भीमशिला क्यों कहते हैं?
तो इसको, इसको भीमशिला इसने की रक्षा किया ना, तो भी, भीमी का ही दर्शन था पहले।
अच्छा,
क्या भीम का दर्शन था, भीम ने ही पहला दर्शन किया था, शोध तो उन्होंने किया था पांच पांडवों ने। हाँ, तो भीम के रूप में आ गया, भीम के रूप में आया, उसने फिर देवता का रक्षा हुआ, दोनों फाड़ पानी हो गया। हम्म, फिर, फिर 2014 में साधु संत आए, फिर, फिर 2014 में इसका नाम साधु संत मिलके पंडित जी महाराज सब, सब मिलके इसका नाम रखे भीमशिला। तो कुदरत से नाम गिरता है, अपने आप थोड़ी ना गिरता है।
ये 2013 में प्राकृतिक आपदा के बाद 2014 में साधु संत जब आपस में चर्चा करते रहे, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया शुरुआत में कि पांच पांडवों में से भीम ही हैं जिन्होंने बाबा केदार को सबसे पहले पकड़ा था, सबसे पहले दर्शन आ, उन्हें बाबा केदारनाथ ने दिए थे, और यही कारण है कि इस शिला का नाम भीमशिला रखा गया। और ये भीमशिला के भी आ, दर्शन अब जो हैं वो आम श्रद्धालु करते हैं। मंदिर की जितनी आस्था और श्रद्धा है, बाबा केदारनाथ के दर पर जितने लोग मत्था टेकते हैं वो सभी लोग बाबा केदारनाथ के दर पर पीछे भी पहुंचते हैं और यहाँ भीमशिला के दर्शन भी करते हैं, जिसकी वजह से आज ये दिव्य और भव्य मंदिर इसी तरह से गगनचुंबी जो ध्वजा और गुंबद के शिखर के रूप में आज भी विद्यमान है और आम लोगों को दर्शन दे रहा है। विजय अभिषेक के साथ दीपेश बरगले, Republic Bharat.